हेलो क्लास नाइन्थ, आज हम Chapter नंबर 8 क्वाड्रिलेटरल की जो एक्सरसाइज है 8.1 उसका लास्ट क्वेश्चन करेंगे, Question no. 12। Question no. 12 में क्या है, A B C D is a trapezium in which A B is parallel to C D and A D is equal to B C. ठीक है, तो इसका डायग्राम भी आपको गिवन है, क्या है उसके अंदर देखो, एक ट्रेपेजियम है, ठीक है, ये एक ट्रेपेजियम जिसके अंदर ये पॉइंट है ए, यहाँ है आपका बी, उसके बाद सी एंड डी। ठीक है, तो इस ट्रेपेजियम के अंदर जो ए बी जो साइड है वो सी डी के पैरेलल है। तो मैं सॉल्यूशन ही करता हूँ डायरेक्ट। सॉल्यूशन में गिवन क्या क्या है वो लिख लेते हैं हम। गिवन है कि A B is parallel to A B is parallel to C D, और क्या गिवन आपको, A D is equal to B C, A D is equal to B C, A D जो साइड है वो बी सी के इक्वल है। तो फर्स्ट पार्ट में आपको क्या शो करना है कि एंगल ए और एंगल बी, मतलब कि ये एंगल ए और ये एंगल बी, ये दोनों इक्वल है, ये आपको प्रूव करना है। मैं इनको नाम दे देता हूँ, मान लो ये एंगल है 1 और ये है 2, तो आपको कहीं ना कहीं ये प्रूव करना है कि एंगल 1 जो है टू प्रूव, इसमें क्या आएगा कि एंगल 1 जो है एंगल 2 के इक्वल प्रूव करना है आपको कि ये एंगल 1 और एंगल 2 इक्वल है। तो देखो कैसे प्रूव करेंगे, इसके लिए आपको है ना कंस्ट्रक्शन करनी होगी। प्रूफ में क्या लिखोगे आप, प्रूफ में कंस्ट्रक्शन करो आप, कंस्ट्रक्शन लिखकर और ऐसे हेडिंग दो कंस्ट्रक्शन। कैसे देखो, ये जो ए बी की जो लाइन है, अगर हम इसको थोड़ा और एक्सटेंड करें, मतलब इस ट्रेपेजियम को एक, एक पैरेललोग्राम बना लेते हैं। कैसे देखो, ए बी जो साइड है ना, इसको थोड़ा एक्सटेंड करो आप, ठीक है। अब किस तरह से एक्सटेंड किया हमने कि ए बी अगर सी डी के पैरेलल है, ए बी अगर सी डी के पैरेलल है तो इसी पैरेलल लाइन को एक्सटेंड किया हमने। अब एक चीज़ देखो, ए बी को सपोज करो मैं पॉइंट ई तक लेके गया, ठीक है, अगर ए बी सी डी के पैरेलल है तो ए ई जो लाइन है वो भी तो पैरेलल होगी सी डी के, ठीक है। उसके बाद ये जो लाइन ए डी है ना, इसके पैरेलल में हम क्या करेंगे, इस सी पॉइंट से एक लाइन खींच लेंगे, ठीक है। ये जो पॉइंट है ना ए डी, ठीक है, ये जो लाइन है ए डी, इसके बिल्कुल पैरेलल हमने इस ई पॉइंट को मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है ना इसको ई नाम दे रहा हूँ मैं, इन सबको हटा देते हैं हम। तो ये जो पॉइंट है ना ये ई है। तो क्या हमने कंस्ट्रक्शन क्या की, एक्सटेंड किया हमने, extend A B to E, ठीक है, such that, such that A E is parallel to A E is parallel to C D, ठीक है। उसके बाद and, and draw C E parallel to A D, A D, ठीक है। और हमने क्या ड्रॉ किया कि सी ई जो है ना वो ए डी के बिल्कुल पैरेलल है। तो अब यहाँ से क्या लिख दोगे, नाउ, अब एक चीज देखो, ये लाइन इसके पैरेलल और ये लाइन इसके पैरेलल, तो ए डी सी ई क्या बन गया एक, now A D C E is a parallelogram, ठीक है। ये क्या हो गया, पैरेललोग्राम। तो अभी मैं इस एंगल को नाम देता हूँ एंगल नंबर थर्ड और इस एंगल को नाम देता हूँ एंगल नंबर फोर, ठीक है। अब अगर एक चीज देखो, ए डी सी ई अगर एक पैरेललोग्राम है तो ए डी और सी ई क्या होगा, A D is equal to C E होगा, बिल्कुल। ए डी जो है वो सी ई के इक्वल होगा। और एक चीज देखो, एक चीज आपको क्या गिवन है कि ए डी और बी सी इक्वल है, ए डी जो है वो बी सी के इक्वल आपको गिवन है, और ये क्या है, अपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम, ठीक है। तो ए डी जो सी ई के इक्वल है वो अपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम, और ए डी बी सी के इक्वल आपको गिवन है। तो एक चीज देखो, ए डी सी ई के भी इक्वल है और ए डी बी सी के भी इक्वल है, तो यहाँ से बी सी और सी ई क्या होंगे, इक्वल होंगे। So B C is equal to C E, मतलब कि ये वाली लाइन और ये वाली लाइन जो है आपस में इक्वल है, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर वन मान लो एक बार आप। अब क्या लिखना देखो, फ्रॉम, फ्रॉम से पहले आप लिखो कि in triangle B C E, B C E, इस ट्रायंगल के अंदर देखो क्या है कि बी सी जो लाइन है वो सी ई के इक्वल है। रीजन इसका from equation number four, equation number one, sorry equation number one में हमने क्या लिखा था कि बी सी जो है वो सी ई के इक्वल है, तो बी सी और सी ई इक्वल है तो इनके अपोजिट जो एंगल है वो भी इक्वल होंगे, ठीक है। जो इनके अपोजिट एंगल है वो भी इक्वल होंगे। एंगल थ्री जो है एंगल फोर के इक्वल होगा। रीजन इसका क्या लिख दोगे कि angles opposite to, opposite to equal sides are equal. अगर साइड्स इक्वल है तो उनके अपोजिट जो एंगल है वो भी इक्वल होंगे, ठीक है। अब एक चीज बताओ आप, जो एंगल वन है और एंगल फोर है, इन दोनों का सम कितना होगा? एंगल वन और एंगल फोर का सम कितना होगा? ध्यान से देखो, ए डी और ई सी ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल है, तो ए ई जो है वो एक ट्रांसवर्सल का काम करेगा, ठीक है। ए डी और सी ई पैरेलल है और ए ई एक ट्रांसवर्सल है, और आपको पता है कि जो को इंटीरियर एंगल्स होते हैं उन दोनों का सम कितना होता है, 180 degree. Equation number second. Reason क्या लिख दोगे इसका? को इंटीरियर एंगल्स, ये लिख दो आप, क्या? को इंटीरियर एंगल्स, ठीक है। और एक चीज बताओ, एंगल टू प्लस एंगल थ्री कितना होगा? वो भी 180 डिग्री। इक्वेशन नंबर थर्ड, और रीजन इसका लीनियर पेयर, लीनियर पेयर, ठीक है। ये दोनों एंगल का सम भी 180 डिग्री होगा। अब क्या करोगे आप, इन दोनों इक्वेशन को एक बार सब्ट्रैक्ट कर लो, ठीक है। साइन चेंज होगा, माइनस माइनस माइनस, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं हम, ठीक है। तो एंगल थ्री और एंगल फोर तो आपके इक्वल है, मतलब एंगल फोर प्लस का है, और ये समझ लीजिए कि एंगल फोर ही आपका माइनस का है, क्योंकि ये दोनों एंगल तो इक्वल है, तो ये तो आपस में कट जाएंगे। अच्छा, 180 से 180 भी कट गया, क्या बचा आपके पास कि एंगल वन माइनस एंगल टू, और इस साइड क्या बचा, जीरो। मतलब कि एंगल वन जो है ये माइनस वाला एंगल उधर जाएगा तो एंगल टू हो गया, ठीक है। ये आपने प्रूव किया। एंगल वन का क्या मतलब है? एंगल वन का मतलब है angle A is equal to angle B. First part आपका यहां पर प्रूव हुआ, ठीक है। अब हमको प्रूव करना है, ये तो हो गया प्रूव, अब आपको प्रूव करना है कि एंगल सी और डी, सी और डी को भी नाम दे देते हैं, मान लो ये एंगल फाइव और ये है एंगल सिक्स। अब आपको प्रूव करना है कि सी और डी भी इक्वल है, तो सेकंड पार्ट करते हैं अब एंगल सी और डी के लिए। देखो ए बी और सी डी क्या है, because A B is parallel to C D, A B और सी डी पैरेलल है, तो वन प्लस सिक्स कितना होगा, को इंटीरियर एंगल्स, क्या एंगल वन प्लस एंगल सिक्स कितना होगा, वन एटी डिग्री। रीजन इसका को इंटीरियर एंगल, ठीक है। उसके बाद टू प्लस फाइव कितना होगा, वो भी one eighty degree. Angle two plus angle five is equal to one eighty degree, same reason है इसका, ठीक है। इन दोनों को भी आप सब्ट्रैक्ट कर लो तो माइनस माइनस माइनस। अब एक चीज़ देखो, एंगल वन और एंगल टू तो इक्वल है, तो ये दोनों कट जाएंगे, सेम वैल्यूज और अपोजिट साइंस कट जाएंगे साइन। उसके बाद 180 से 180 कट गया तो बचा क्या आपका, angle 6 minus angle 5 is equal to 0, ठीक है। प्लस का तो एंगल 6 और माइनस का एंगल 5। अब ये माइनस का एंगल 5 उधर जाकर क्या हो जाएगा, प्लस का एंगल 5। यही आपको प्रूव करना था। एंगल 6 का मतलब है एंगल डी और 5 का मतलब है एंगल सी, तो एंगल डी जो है वो एंगल सी के इक्वल आपने प्रूव कर दिया। ये था आपका पार्ट नंबर सेकंड। ओके, अब हम करेंगे थर्ड पार्ट। उससे पहले मैं इनको इक्वेशंस को एक बार और नाम दे देता हूँ। ये इक्वेशन नंबर 4 समझ लीजिए आप। Okay okay, please continue here. Brightness मैं बढ़ा देता हूँ। ओके, तो आप ब्राइटनेस बढ़ा लीजिएगा। अब यहाँ से क्या होगा, देखो अब हमको पार्ट नंबर थर्ड करना है। पार्ट नंबर थर्ड में क्या है कि triangle A B C, A B C देखो ध्यान से कहाँ है, ए बी सी, ठीक है। तो ये ट्रायंगल बनाना होगा, इसके लिए आपको ए और सी को ज्वाइन करना होगा। आपका ट्रायंगल बन गया ए बी सी। उसके बाद क्या है, ट्रायंगल बी ए डी, तो बी ए डी मतलब ये वाला ट्रायंगल, दो ट्रायंगल दिख रहे हैं आपको। एक बार इनको मिटा देता हूँ, पार्ट नंबर सेकंड की भी जरूरत नहीं होगी हमको, इस इक्वेशन की जरूरत पड़ेगी। ओके, देखो आपको अब क्या प्रूव करना है थर्ड पार्ट में कि ट्रायंगल ए बी सी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है ट्रायंगल बी ए डी के, ये आपको प्रूव करना है। तो ए बी सी जो ट्रायंगल देखो, ए बी सी, इस ट्रायंगल के अंदर देखो क्या लिखोगे आप, in triangle A B C and triangle B A D, इन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर क्या क्या सिमिलरिटी है वो देखेंगे हम। देखो ए बी जो साइड है, ए बी जो साइड है वो ए बी ए के इक्वल होगी, कॉमन है दोनों, दोनों ही ट्रायंगल में क्या है, कॉमन है। कौन कौन से ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ मैं, एक बार इसको हम हटा देते हैं, आपको दो ट्रायंगल दिखेंगे। देखो एक तो ये ट्रायंगल है और एक ये ट्रायंगल है। इन दोनों ट्रायंगल में ए बी जो साइड है, ए बी, वो तो कॉमन है। उसके बाद ये जो ट्रायंगल है ए बी डी, इस ट्रायंगल का जो एंगल 1 है, ठीक है, बी ए डी का तो एंगल 1 और ए बी सी का एंगल नंबर 2, ये दोनों इक्वल है। कहाँ से हमने प्रूव किया था? From equation 4, from equation number 4। Equation number 4 में क्या था कि एंगल ए और एंगल बी इक्वल है। एंगल ए का मतलब है एंगल 1 और एंगल बी का मतलब है एंगल 2। तो एंगल 1 और एंगल 2 आपस में क्या है, इक्वल है। और तीसरी जो है देखो ए डी जो साइड है वो बी सी के इक्वल है, ए डी जो साइड वो बी सी के इक्वल आपको गिवन है। तो A D is equal to B C, ये चीज़ आपको गिवन है, ठीक है। तो कौन सा रूल लग जाएगा, S A S side angle side rule, triangle A B C is congruent to triangle B A D, ठीक है। तो यहाँ से जो दोनों ट्रायंगल है आपस में वो क्या प्रूव हो गए, ब्राइटनेस थोड़ी सी कम कर देता हूँ मैं यहाँ पर, ओके वन मिनट, ओके। तो यहाँ से जो आपके ट्रायंगल है, ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल बी ए डी दोनों आपस में क्या प्रूव हुए, कॉन्ग्रुएंट प्रूव हुए। अब जो लास्ट पार्ट है आपका, पार्ट नंबर 4, उसमें क्या प्रूव करना है आपको कि जो डायगोनल ए सी है, देखो ए सी, अब मैं इसको एक बार दोबारा वापस मिला दे रहा हूँ, ए सी जो एक डायगोनल है और बी डी जो डायगोनल है, ये दोनों आपस में इक्वल है। तो आप सिंपल लिख दोगे क्या, because triangle A B C is congruent to triangle कौन सा, B A D, B A D, so A C is equal to B D, और इसका रीजन क्या होगा, सी पी सी टी, ठीक है। देखो जो ट्रायंगल है ए बी डी और ट्रायंगल है आपका ए बी सी, दोनों कॉन्ग्रुएंट प्रूव किए आपने यहाँ पर। अगर ये कॉन्ग्रुएंट है तो ए बी सी ट्रायंगल की तो लाइन ए सी और ए बी डी जो ट्रायंगल या बी ए डी जो ट्रायंगल है उसकी जो साइड है बी डी, वो दोनों इक्वल होंगे सी पी सी टी की वजह से। तो ये था आपका पार्ट नंबर 4 एंड ये था solution of question number 12। अब इस क्वेश्चन में किसी भी पार्ट में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो वो पूछ सकते हो, और साथ ही साथ अगर प्रीवियस किसी भी क्वेश्चन में इस पूरी एक्सरसाइज में आपको कोई भी डाउट हो तो वो भी आप पूछ सकते हो। Okay, thank you.